Hey everyone, welcome back to my YouTube channel Saini learning classes. मैं हूं आपके एजुकेटर नेहा सैनी। तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूं content analysis of text book of secondary education level science six class का, ठीक है। तो ये आपकी एक फ़ाइल बनती है b.ed के अंदर जिसमें content analysis of text book करना होता है आपको किसी भी secondary education level की बुक का सिक्स टू एट आप कोई सी भी बुक जो है उसका कर सकते हैं, ठीक है। तो इसमें सबसे पहले आपको क्या बनाना होता है, फ्रंट पेज बनाना होता है। उसके बाद आपका ये वाला पेपर आएगा जिसमें आप लिखेंगे content analysis of text book of secondary education level of class six book, ठीक है। इसके बाद आपका आता है इस तरह से आप साइंस का जो फर्स्ट कवर अप पेज होता है, साइंस की जो NCERT है उसका बुक का पहला जो कवर का पेज है उसको आप लगाएंगे। Then ये आप यहाँ पे उसका बेसिकली जो सेकंड पेज होता है वो लगाते हैं जिसमें पब्लिशर का नाम दे रखा होता है और कितने की है, कितनी बार पब्लिश हुई है, इस तरह से। नेक्स्ट हम कंटेंट का इमेज लगाते हैं। कंटेंट में चैप्टर वाइज जितने भी चैप्टर्स हैं वो सभी दिए होते हैं, तो कंटेंट का पेज लगाते हैं। फोटो स्टेट आप करा सकते हैं इसलिए NCERT की बुक से। इसके बाद आप क्या करते हैं, इंडेक्स लिखते हैं। इंडेक्स पे नेम ऑफ बुक, बुक का नाम लिखेंगे। Science text book for class six, subject science है, बोर्ड CBSE है, इसकी CBSE की पूरी आप क्या लिखेंगे या फिर फुल फॉर्म लिखेंगे। फिर पब्लिशिंग हाउस के NCERT है और एडिशन, एडिशन कौन सा है, दिसंबर 2017। तो इस तरह से आप एक और पेपर यहाँ पे इंडेक्स का बनाते हैं। Then आपके आता है कंटेंट एनालिसिस। अब क्या करेंगे आप इसमें जो टेक्स्ट बुक है उसका पूरा कंटेंट आप एनालाइज करते हैं। तो जिसमें आप क्या बताते हैं बुक के अंदर क्या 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 इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, क्या क्या दिया गया है, क्या किस चीज़ की कमी है, क्या नहीं है। तो आप पूरी तरह से बुक को क्या करते हैं, उसका कंटेंट एनालाइज करते हैं और उसमें हर एक चीज़ को आप नोटिस करते हैं और बताते हैं कि क्लास सिक्स की जो NCERT है वो कितनी बेनिफिट है बच्चों के लिए, नहीं है, या क्या उसमें कमियां हैं, क्या उसमें बहुत अच्छा है, ये सारी चीज़ें आप बताते हैं। तो यहाँ से मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। आप इजीली इसमें बता सकते हैं कि जो हमारी जो NCERT है वो सिक्स ग्रेड की है, इसके अंदर सोलह चैप्टर्स है, तीन चैप्टर्स इसके बायो से रिलेटेड हैं या फोर चैप्टर्स इसके फिजिकल साइंस से रिलेटेड है। इस तरह से आप क्या कर सकते हैं, उनको अपने कंटेंट को, जो उसका कंटेंट है उसको दिखा सकते हैं, उसको डिवाइड करके बता सकते हैं कि ये इस वाले पोर्शन में दिया गया है, ये इसका पोर्शन है। तो आप इस तरह से जो चैप्टर्स हैं उनको भी आप डिवाइड करके कि थ्री चैप्टर्स इससे रिलेटेड दिए गए हैं जिससे बच्चे एग्रीकल्चर के बारे में सीख सके, ठीक है। और भी जो भी वहाँ पे जो इन्फॉर्मेशन दे रखी है बुक में, आप अपने हिसाब से इसकी जो फाइल है वो अपने हिसाब से बनाई जाती है बेसिकली।
कि आप किस तरह से एज ए टीचर जो है वो कंटेंट को एनालाइज कर पा रहे हैं। जैसे यहाँ पे जो नेक्स्ट थ्री चैप्टर्स यहाँ पे लिखा है, जैसे नेक्स्ट थ्री चैप्टर जो है वो केमिस्ट्री से रिलेटेड थे, जिससे बच्चे जो है वो अंडरस्टैंड कर पाए सब्सटेंस को और किस तरह से सब्सटेंसेस को हम सेपरेट करते हैं, इस तरह से अपनी लाइफ से रिलेट कर पाए। तो इस तरह से आपको क्या करना है, जो पूरा कंटेंट है, मान लो पूरे कंटेंट में सिक्सटीन चैप्टर्स हैं तो उसमें से थ्री फोर चैप्टर्स किससे रिलेटेड थे, फोर चैप्टर्स किससे है, फाइव चैप्टर्स किससे है, इस तरह से आप क्या कर सकते हैं, इसको बुक को जो है वो एनालाइज कर सकते हैं और अपने शब्दों में आपको बेसिकली ये फाइल जो है वो बनानी होती है। यहाँ पे मैं आपको एक बेसिकली यहाँ पे एक आइडिया दे रही हूँ कि किस तरह से बनानी होती है। आप यहाँ से आइडिया लेकर के अपनी जो फाइल है वो बना सकते हैं। और उसके साथ साथ आप यहाँ पे एक्टिविटीज़ जो बुक में दी गई हैं या कोई भी चीज़ आपको जो अच्छी लग रही है जो कि बच्चों के लिए दी गई है, जैसे यहाँ पे स्टूडेंट के अगली एक्टिविटी दी गई है, उनके लिए कीवर्ड्स दिए गए हैं, लास्ट में चैप्टर की समरी दी जाती है, बहुत सारी एक्सरसाइजेज दी जाती हैं, तो इन सभी को भी आप यहाँ पर दिखा सकते हैं। आपको बेसिकली यहाँ पे पूरा NCERT का जो कंटेंट है उसको एनालाइज करके यहाँ पर दिखाना है। तो आप इस तरह से भी कि स्टूडेंट सेंटर्ड एक्टिविटीज़ जो दी गई हैं उनकी भी आप इमेजेस साइड में लगा सकते हैं।
इसमें आप बता सकते हैं कि टेबल दी गई हैं, टेबल्स में क्या क्या बताया गया है, ठीक है, डायग्राम और फ्लो चार्ट दिए गए हैं बच्चों के लिए, करेक्टर्स भी दिए गए हैं जैसे पहेली और बूझो है। तो आप इस तरह से जो है पूरे कंटेंट को एनालाइज करके बता सकते हैं कि किस तरह से ये बच्चों के लिए बेनिफिट है, किस तरह से ये टीचर्स के लिए बेनिफिट है। इस तरह से आप इसको अपना जो एनालिसिस है वो इस तरह से कर सकते हैं। जैसे कीवर्ड्स दिए गए हैं तो लास्ट में चैप्टर के कीवर्ड्स दिए गए हैं तो इससे बच्चे को क्या होगा, उसकी अंडरस्टैंडिंग बढ़ेगी, उसकी वर्बल स्किल बढ़ेगी, ठीक है। समरी दी गई है तो वो ईजिली क्या कर पाएगा, चैप्टर को लास्ट में रिवाइज़ कर सकता है, अंडरस्टैंड कर सकता है कॉन्सेप्ट को। तो इस तरह से आप क्या कर सकते हैं, बता सकते हैं, ठीक है। प्रोजेक्ट्स और एक्टिविटीज़ भी दी जाती हैं, उसके एग्जांपल्स आप यहाँ पर बता सकते हैं कि कौन से पेज पे कब कौन सी एक्टिविटी दी गई थी या कौन सी आप एक्टिविटी की यहाँ पर बात कर रहे हैं। प्रोजेक्ट और एक्टिविटीज़ देने से क्या होगा, इस तरह से आप बता सकते हैं। एक्सरसाइज दी गई है, थिंग्स टू रीड भी दिया जाता है, कि इस वजह से क्या होता है कि बच्चे जो हैं वो फैक्ट्स और इंटरेस्टिंग नॉलेज को गेन कर सके और उस चैप्टर से रिलेटेड जो और जो नॉलेज है उसको भी वो अपना सके।